दोस्तों आज में आको एक ऐसी घटना के बारे में बताने जा रही हूँ जहां एक महिला घर आए जवान भाजे को देखकर दिल दे बैठी और रात में उसे चाय पिलाने के बहाने रूम में बुलाकर अवैज संबन बनाने के लिए उत्ते जित करने लगी उसके बाद जो हु आप हो देख लो नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे एसे अफ्लेयर यूजिव चैनल में तहे दिल से स्वागत हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए दोस्तों ये जवान मामी सभी रस्मू को निभाते हुए उसके पास आई और बगल में बैटकर मुस्कराते हुए हाल चाल पूछने लगी कुछ देर हाल चाल पूछने के बाद जब वेह शान्त हुई तो मनोच कुमार अपने मामी से पूछने लगा अच्छा मामी आप मुझे बेहभात खाने की खुशी में कौनसी चीज दोगी तभी उसकी मामी मुस्कराते हुए बोली आपके मामा तो प्रदेश में है फिट भी माय अपनी तरफ से कोशिश करूँगी कि आपको एक ऐसी अनोखी चीज दूछी से आप पूरी जिंदगी याद रख सको ये शब्द सुनते ही मनोच कुमार अश्चर में पढ़ गया और मानही मन सूचने लगा कि ऐसी कौन सी ची मामी मुस्कराने लगी और बोली हमारे पास है एक चीज मगर इसके लिए आपको रात रूखना होगा क्योंकि इस बीच उसकी जवान मामी का दिल उस पर आ गया था इसलिए वे इस तरह की बातें कर रही थी जिसके बाद मनोच कुमार कहने लगा ठीकी है मामी इस अनोखी चीज को देखने के लिए एक रात क्या दो तीन रात रूखने के लिए तैयार हूँ फिर क्या था मामी और भानजे दोनो रात होने का इंतहर करने लगे इधर धीरे-धीरे समय बीचता गिया और रात हो गए परिवार के सभी लोग खाना पानी खा कर अपने बिस्तर पर आक मामी मनुच कुमार को चाह पहलाने के बहाने अपनी रूम ने बुला लिया और उसी बिस्तर पर लिटा एक यिट संबंद बनाने के लिए हरकतें के लगी। जैसे ही कुछ देर तक मनुच कुमार की मामी मनुच कुमार के साथ था कते की तो उसके भी मन के अंदर वासना जाग गई अब दोनों के मन के अंदर वासना जाग चुकी लिहाजा दोनों एक दूसरे से शारिडिक संबंद बनाने लगे कुछ देर ना जायच संबंद स्थाप मुस्कराते हुए कहने लगी तुम बुद्धु के बुद्धु ही रह जाओ गया ही तो वो अनोखी चीच थी जिसे तुम जीवन में कभी नहीं भूल सकते हो जिसके बाद मनुच कुमार कहने लगा तुम सही कह रही हो मामी जो आपने मुझे अभी बेहभात खाने की रहा था कि तभी एक राद मनुच कुमार के नाना ने मनुच कुमार को अपनी जवान बहू के साथ आपति जनक हालत में पकड़ लिया लेकिन समाज में बदनामी के डर से वे इन ज्यादा कुछ नहीं बोले जिसके बाद मनुच कुमार वहां से वापस अपनी घर चला आया तो देखा दोस्तों आपनी आजकल समाज में इस तरह की घटनाई अक्सर घट रही है इसलिए आप अपराधीक मान सिक्ता को समझें और सतर्क रहेद